हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे मिडिलसेक्स और समरसेट के बीच में जो ये टी ट्वेंटी ब्लास्ट का मुकाबला खेला जाएगा, फुल प्रीव्यू के साथ हर एक प्लेयर का डिटेल्ड एंड लॉजिकल एनालिसिस। तो आइए शुरू करते हैं। ये जो मैच है वो लॉर्ड्स लंदन के ग्राउंड पे खेला जाएगा। दस परसेंट चांसेस है रेन के। रात में भारतीय टाइम अनुसार ये ग्यारह बजे मैच स्टार्ट होगा। लॉर्ड्स लंदन का विकेट होता कैसा है? Overall neutral slight favour for batters रहता है। इनिशियली थोड़ा पेसर्स को मूवमेंट रहता है। इस टाइप के कुछ विकेट है। अगर आप डेटा भी देखोगे तो डोमेस्टिकली 41 मैचेस में 174 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, सबसे ज़्यादा बार 190 के अब चौदह टाइम स्कोर गया है। द हंड्रेड जो 2023 में द हंड्रेड यानी 100 बॉलों का मुकाबला होता है, एक टूर्नामेंट होता है, उसमें चार मैचेस में एक सौ तिरपन का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर और ये 100 बॉलों पर है, वो तो 120 बॉलों पर है। तो देखोगे तो ऑलमोस्ट ठीक ठाक स्कोरिंग हुआ है, एक सौ तिरपन फर्स्ट इनिंग का, एक सौ चौवालीस सेकंड इनिंग का। स्पिनर को पंद्रह, पेसर्स को तेईस विकेट मिले। और इस सीज़न एक मुकाबला यहाँ खेला गया जहाँ एक सौ तिहत्तर बने और चेज हो गया, स्पिनर को पाँच, पेसर्स को ग्यारह, ग्यारह में से छः विकेट पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में। तो इस तरीके से अगर आप देखोगे तो जो मैंने आपको बताया ना कि overall neutral slight favour for batter रहता है, प्लस थोड़ा सा यहाँ पे इनिशियली फेस में थोड़ा सा पेसर्स को ना स्विंग देखने मिलता है। तो ये चीज़ें हैं। बाकी आफ्टर टॉस पिच कैसा दिखता है, अगर मुझे उसके फ़ोटोज़ वगैरह मिलेंगी जो कि मोस्टली मिल जाती है, मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, जाके टेलीग्राम से जुड़ जाओ। अब दोस्त ये टी ट्वेंटी की जो ब्लास्ट के मुकाबले है ना, मैं कोशिश करूंगा most of the matches cover करने की, लेकिन इनके ना दिक्कत क्या है, एक दिन में दस दस मैचेस भी होते हैं। चलो आज तो एक ही है, कल भी एक ही I think मैं कोशिश करूंगा कल वाला भी कवर करूं। और भी जब जब जरूर मतलब ऐसा लगेगा कि हाँ ये मैच कवर करना चाहिए, मैं ज़रूर कवर करूंगा। लेकिन दिक्कत कहाँ पे आता है कि वर्ल्ड कप में भी एक दिन में चार चार मैचेस हो जाते हैं कभी कभी, तो वहाँ पर ना फिर शेड्यूल बहुत हैवी हो जाता है। एंड मुझे दिन में पाँच से छः वीडियो बनाना आप समझो पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि उसका बाद उससे पहले डेटा निकालो, वीडियो जो है बनाओ, फिर पीडीएफ बनाओ, वीडियो बनाओ, एडिट करो, अपलोड करो, तो बहुत टाइम चला जाता है। तो ये चीज़ समझो, बट फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों को मैं मैक्स टू मैक्स वीडियो दे पाऊँ। अब मिडलसेक्स की टीम चार में से एक जीती है, तीन हारी है। समरसेट की टीम चार में से दो जीती है, दो हारी है। वहाँ पर मिडल ऑर्डर में लेफ्ट हैंडर्स की कमी नहीं है, चार लेफ्ट हैंडर है, लेकिन यहाँ पर कोई ऑफ ब्रेक स्पिनर नहीं है। हाँ, आफ्टर टॉस यदि इनकी टीम कोई ऑफ ब्रेक स्पिनर खिला ले तो मैं आपको टेलीग्राम पे कर दूंगा, बता दूंगा। बाकी मैक्स मैक्सिमम यहाँ पर राइट हैंडर प्लेयर्स हैं, ठीक है। अब ये मिडलसेक्स की प्लेइंग इलेवन देखो। हाँ, स्क्वाड की बात करते हैं, दोनों टीम का स्क्वाड अनाउंस हो गया और जो मैंने आपको प्लेइंग इलेवन में प्लेयर्स दिखाया है सब स्क्वाड में अवेलेबल है, तो ज़्यादा दिक्कत होगा नहीं। यहाँ पर आओ, मिडलसेक्स की प्लेइंग इलेवन देखो, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है Eskinazi, Matty Anderson, Ryan Higgins, Luke Hollman, Tom Hallam, Henry Brooks और बी क्यूलन, ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। फॉर्म देखो, एस्किनाजी लास्ट दो मैचेस में अच्छा किया हुआ है, अड़तालीस चालीस। उससे पहले यहाँ पे मैटी एंडरसन ने भी अच्छा किया, ये वाला मैच छोड़ दो तो ये बॉलिंग भी डालते हैं, बट बॉलिंग अभी डाल नहीं रहे। रियान हिगिंस ने अच्छा किया, बैट बॉल दोनों से ही एक एक विकेट निकाला हुआ है। एल डी प्लोयर ने कुछ खास नहीं किया, मैक्स होल्डन ने एक मैच में अच्छा किया, लास्ट मैच में इनको प्रमोशन मिला था, otherwise Max Holden one down आते हैं, तो ये ऊपर नीचे हो जाता है इनका बैटिंग ऑर्डर जिस जैसा भी टीम चाहे।
जैक डेविस ने कुछ खास नहीं किया, विकेट कीपिंग करते हैं अपनी टीम के लिए। ल्यूक हॉलमैन का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, यहाँ तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट और रन्स भी बनाए, तो ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर। उसके बाद नीचे आओ, कैरीज ने एक एक विकेट निकाला हुआ है। और टॉम हेलम को विकेट अच्छे मिले, पाँच विकेट लास्ट चार मैच में। हेनरी ब्रुक्स को भी अच्छे विकेट्स मिले लास्ट चार मैच में, आ, तीन मैच में चार विकेट। मैनक्यूलन ने भी अच्छा किया, लास्ट तीन मैच में पाँच विकेट है, ठीक है। तो अगर आप एक चीज़ देखोगे तो इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है जो मैंने आपको बताया, मोस्ट ऑफ द प्लेयर के फॉर्म अच्छा है, ठीक है। मस्ट हैव पिक की बात करोगे तो देखो एक स्किनाजी हो गई, हो गए सॉरी, रेयान हिगिंस हो गए, ल्यूक हॉलमैन हो गए, टॉम हेल्म हो गए, ये चार प्लेयर आपको अपनी टीम में रखने ही रखने हैं। बाकी हेनरी ब्रुक्स बैक बी क्यूलन, ये आपकी चॉइस में आगे बताऊंगा कब कौन सा प्लेयर ज़्यादा और इंपॉर्टेंट हो सकता है, बट ये चार प्लेयर को आपको अपनी टीम में रखना ही रखना है इस टीम से, ठीक है। बाकी आगे भी हर एक प्लेयर का एनालिसिस करेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा और चीज़। टॉम हेलम और बी क्यूलन पावर प्ले के गेंदबाज दत्त में टॉम हेलम, बी क्यूलन और हेनरी ब्रुक्स, ठीक है। इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर्स की गेंदबाजी डालते हैं वो कौन कौन है? वैसे तो ऑप्शंस इनके पास बहुत है, Tom Helm, B Cullen, Henry Brooks और सॉरी ये Luke Hollman. Most of the game में ये चारों आपको चार चार ओवर करते हुए दिखेंगे, तीन इनके तेज गेंदबाज, हॉलमैन इनके स्पिनर। एल डुप्लोय कभी कभार ही गेंदबाजी करते हैं तो इनका हटा दो, बचे रियान हिगिंस और कैरिस। तो ये ऑफ ब्रेक स्पिनर है, सामने लेफ्ट हैंडर होता है तो मोस्ट ऑफ द केस में गेंदबाजी डालते हैं, अदरवाइज रियान हिगिंस डालते हुए दिखेंगे। लास्ट तीन मैचेस से तीन तीन ओवर डाला है, ठीक है। तो ये और ये शेयर करते हैं, ये ध्यान रखना। अब इनके ये प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, और चलो ये तो नहीं खेल रहे हैं अभी। प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। आ, जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको हमने येलो कलर से मेंशन कर दिया। जैसे मैक्स होल्टन 69 मैच के 68 इनिंग्स में 1605 रन, 26 का एवरेज, एक सौ सैंतालीस का स्ट्राइक रेट, सात बार पचास किया और दो बार हंड्रेड किया है। स्किनाजी का तैंतीस का एवरेज है, इक्कीस बार पचास और एक बार हंड्रेड है, ठीक है। ये इस टूर्नामेंट से पहले का रिसेंट फॉर्म है, इस टूर्नामेंट का रिसेंट फॉर्म ऑलरेडी मैं आपको स्कोर कार्ड के साथ दिखा चुका हूँ। अगर क्रैकनिंग खेलते हैं तेईस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं, और यहाँ पे भी इन्होंने तीन पारियाँ खेली थी उसमें कुछ खास नहीं किया है, ठीक है। और यहाँ पर भी देख लो स्टॉनमैन खेलते हैं तो बीस का एवरेज है हर एक प्लेयर का स्टैट्स। और यहाँ पर आओ तो रियान हिगिंस का 136 का स्ट्राइक रेट, 26 का एवरेज, नब्बे इनिंग में सत्तासी विकेट है। ल्यूक हॉलमैन का छियालीस इनिंग में छियालीस विकेट, उन्नीस का एवरेज है। मार्टिन एंडरसन की मैं बात कर रहा था, पंद्रह का एवरेज है, अट्ठाईस इनिंग में अट्ठाईस विकेट है, बट बॉलिंग अभी डाल नहीं रहे हैं, ठीक है। लेकिन डोमेस्टिक लेवल पे इन्होंने बॉलिंग डाला हुआ था इस टूर्नामेंट से पहले, लगातार विकेट निकाले हैं, तो ये ध्यान रखना। कैरिस का कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं, बारह इनिंग में ग्यारह विकेट है। टॉम हेलन, बी कोलन और हेनरी ब्रुक्स, ये तीन इनके इंपॉर्टेंट बॉलर। और टोबी रोनाल्ड जोन्स अगर खेलते हो तो साठ इनिंग में चौहत्तर विकेट है। इसमें सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस टॉम हेलम को है। बाकी यहाँ पे कोई खेलेगा तो देख लो कि कौन किसका स्टैट्स कैसा, ठीक है। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिलेगा। देखो बिल्कुल फ्री है और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट इसलिए बोला जाता है आफ्टर टॉस की अपडेट के लिए। आप समरसेट की टीम की बात करते हैं तो जैसे हमने उनके प्लेयर्स का एनालिसिस किया, इनके भी प्लेयर का एनालिसिस करते हैं। पहले पहले ये देखो इनका इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन है। टॉम बेंटन जो विकेट कीपिंग भी करते हैं, Will Smith, Cadmore, Tom Abell, Gregory, Ben Green, Overton, Davey and Riley Meredith. इनकी टीम के पास ज़्यादा मैच विनर्स हैं।
लेकिन अगर आप देखोगे फॉर्म तो टॉम बेंटन का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, बट विकेट कीपिंग करते हैं तो डिसेंट चॉइस बन जाते हैं। Will Smith ने एक मैच में अच्छा किया, एक मैच में यहाँ पर अच्छा किया, बाकी दो मैच में फ्लॉप रहे। कैडमोर ने एक मैच में अच्छा किया, बाकी ये भी फ्लॉप रहे। टॉम एबल ने दो मैच में फ्लॉप ही दिखाया है, बाकी दो मैच में अच्छा किया और बड़ा स्कोर किया। डिक्सन ने यहाँ एक मैच में अच्छा किया, ग्रेगोरी ने एक मैच में अच्छा किया, बाकी दो में ये भी फ्लॉप रहे। बेन ग्रीन ने काफ़ी अच्छा किया, पाँच विकेट एक विकेट, चार विकेट एक विकेट, काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस। ओवरटन का भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है, दो मैच में विकेट लेस, बाकी यहाँ तीन विकेट। आरबी मरवे ने कुछ खास नहीं किया, डेवी ने आते ही एक विकेट निकाला और राइले मेरेडिथ तीन मैच में पाँच विकेट निकाल के बैठे हैं। तो ये इनकी टीम का फॉर्म है। हालांकि इनके जो बल्लेबाज है वो थोड़े इनकंसिस्टेंट है, लेकिन कभी ना कभी कोई ना कोई चल जा रहा है, जिसकी वजह से इनकी टीम ने अच्छा किया हुआ है, ठीक है। अब देखो इनकी टीम से मस्ट have pick की कैटेगरी में कौन है। एक तो टॉम बेंटन, चूंकि हालांकि फॉर्म अच्छा नहीं है बट विकेट कीपिंग बैकअप और मजबूरी भी हो जाएगी लेना इनको, इसलिए ये हो गए। उसके बाद टॉम एबल हो गए, ग्रेगोरी हो गए, बेन ग्रीन हो गए और यहाँ से राइले मेरेडिथ अगर आप चाहो तो, ठीक है, फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में। फिलहाल के लिए ये चार इंपॉर्टेंट, वहाँ से चार प्लेयर बताए, आठ प्लेयर हो गए जिनको आपको अपनी टीम में रखना है। बाकी के प्लेयर्स का सिलेक्शन आगे समझते हैं कब कौन ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, जो बचे तीन खिलाड़ी है, तो अकॉर्डिंगली आप चूज़ कर पाओगे, ठीक है। आओ समझते हैं। ये बेस्ट टीम हो गया एक तरीके से आठ प्लेयर का, तो वो ध्यान रखना। ओवरटन, राइले मेरेडिथ, डेवी इनके पावर प्ले के गेंदबाज, डेथ में Riley Meredith, Davy, Ben Green. हालांकि इनके पास डेथ बॉलर्स की कमी नहीं है, Gregory, Davy, Ben Green, Overton, Riley Meredith, ये पांचों के पांचों डेथ बॉलर्स हैं। लेकिन अभी जो करा रहे हैं Riley Meredith, Davy and Ben Green, ठीक है। ओवरटन ठीक ठाक ओवर डालते हैं, राइले मेरेडिथ ठीक ठाक ओवर डालते हैं, आरवी मरवे तीन तीन ओवर डाले हुए, ग्रेगोरी ने भी आ, पहले तो चार चार ओवर डाला, फिर शेयर किया, बेन ग्रीन ने भी तीन तीन ओवर डाला, डेवी ने भी आके तीन ओवर डाला। तो कुल मिला के ये मिल के बीस ओवर डालते हैं सबके सब, कभी कभी कोई भी तीन ओवर डाल जाता है, कभी पूरे चार डाल जाता है। तो इस तरीके से मिल के ये पूरे बीस ओवर डालेंगे, ध्यान रखने ये इनके स्पिनर है आरवी मरवे, ठीक है। ये इनके बेंच प्लेयर्स, जैक बॉल अगर खेलते हैं तो अच्छा किया हुआ है, तीन मैच में चार विकेट है, ठीक है। इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देखो, बेंटन का चौबीस का एवरेज, एक सौ बयालीस का स्ट्राइक रेट है, ठीक है। यहाँ पर एबल का देखो तैंतीस का एवरेज है, कैडमोर का अट्ठाईस का एवरेज है, वन थर्टी नाइन का स्ट्राइक रेट। फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है, ये फॉर्म इस टूर्नामेंट से पहले का, इस टूर्नामेंट का फॉर्म ऑलरेडी मैं आपको दिखा चुका हूँ। डिक्सन ने इकतालीस और चालीस किया था, लास्ट मैच में पैंसठ किया, वो अभी मैंने आपको दिखाया। ध्यान रखना इकतीस का एवरेज है डोमेस्टिक लेवल पे। आ, इसके अलावा यहाँ पर आओ ग्रेगोरी, बेन ग्रीन, ओवरटन और आरवी मरवे, ये लोग का काफ़ी अच्छा स्टैट्स है। यहाँ पे बेन ग्रीन ना पचास इनिंग में पैंसठ विकेट, रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है, उससे पहले भी इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा था डोमेस्टिक लेवल पे, सेकंड इनिंग के लिए जो ये खेलते हैं, ठीक है। तो हर एक प्लेयर का स्टैट्स देख लो, ये कुछ और ऑलराउंडर है। यहाँ पर आओ तो जैक बॉल खेलने रहे राइले मेरेडिथ बानवे इनिंग में एक सौ चौदह विकेट, जॉस डेवी जो नए नए अभी खेलने आए, फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेल रहे थे, ठीक ठाक फॉर्म था, अठहत्तर इनिंग में एक सौ सात विकेट है, तो ध्यान रखना इनके ऊपर। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच में टोटल मैच सत्रह खेले हैं, समरसेट ने बारह बार, मिडलसेक्स ने पाँच बार जीता है। तो समरसेट की टीम का फॉर्म भी थोड़ा बहुत ठीक ठाक लग रहा है, तो समरसेट की टीम हो सकता है कि इस मैच को जीत जाए, ये मेरी प्रिडिक्शन है। बाकी मिडलसेक्स के पास भी कम मैच विनर्स नहीं है, तो that's why इनका भी पलड़ा रहेगा। नहीं, साठ परसेंट इनका, चालीस परसेंट इनका, ठीक है, मेरे प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग। अभी आप इनका ये देखो हेड टू हेड रिकॉर्ड और वेन्यू रिकॉर्ड। जैसे मिडल सेक्स की टीम है तो ये जब जब समरसेट के अगेंस्ट खेले तो किस प्लेयर का कैसा परफॉर्मेंस है और ये इस वेन्यू के रिकॉर्ड है। तो इसकी नाजी बीस का एवरेज है, छः मैच के पाँच इनिंग में अट्ठानवे का रन है और इस ग्राउंड पर पैंतालीस का एवरेज है। रेयान हिगिंस का अट्ठाईस का एवरेज है अगेंस्ट समरसेट एंड इस ग्राउंड पर नौ मैच में पाँच और बीस का एवरेज है। मैटी एंडरसन का सत्रह का एवरेज है, दस मैच में नौ विकेट है। एल डुप्लोय का तीस का एवरेज है, एक मैच खेले इस वेन्यू पे। अब समरसेट के अगेंस्ट मैक्स होल्डन का चौबीस का एवरेज है, इस ग्राउंड पे सत्ताईस का एवरेज है। बाकी उतना अच्छा किसी का रिकॉर्ड है नहीं है अगेंस्ट समरसेट। इस ग्राउंड पे टॉम हेलम का 29 मैच में 46 विकेट है, नौ मैच में 12 विकेट बेन क्यूलन का। हेनरी ब्रुक्स एक मैच खेले इस ग्राउंड पे और तीन विकेट निकाला है, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर आओ, समरसेट की टीम का बात करते हैं अगेंस्ट मिडल सेक्स। यहाँ पे देखो टॉम बेंटन की बात करें, आ, ये समरसेट की रिकॉर्ड है अगेंस्ट मिडल सेक्स और ये वेन्यू पे। तो टॉम बेंटन 43 का एवरेज है अगेंस्ट मिडल सेक्स और इस ग्राउंड पे 22 का। Will Smith का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, बाईस का एवरेज अगेंस्ट मिडल सेक्स और तीन का एवरेज इस ग्राउंड पे। कैडमोर ने एक मैच खेला अगेंस्ट मिडल सेक्स, चौंसठ रन किया इस ग्राउंड पे, छब्बीस का एवरेज है। टोमा बेल का छियासठ का एवरेज है अगेंस्ट मिडल सेक्स, इस ग्राउंड पे बत्तीस का, तो हेड टू हेड वेन्यू उनका भी अच्छा है। ग्रेगोरी ग्यारह मैच में सोलह विकेट और चौबीस का एवरेज है अगेंस्ट मिडल सेक्स, इस ग्राउंड पर तेईस का एवरेज है, पाँच मैच में दो। बेन ग्रीन तीन मैच में सात विकेट है अगेंस्ट मिडल सेक्स, इस ग्राउंड पे एक मैच में तीन। आरवी मरवे ग्यारह मैच में साठ, लेकिन तीस का एवरेज है, इस ग्राउंड पे भी ठीक ठाक सा रिकॉर्ड है, उतना अच्छा नहीं। जॉस डेविड चार मैच में सात विकेट, लेमन भी तीन मैच में चार विकेट अगेंस्ट मिडल सेक्स, इस ग्राउंड पे इन लोगों ने कुछ खास किया नहीं है। डिक्सन दो मैच खेले, थर्टी एट का एवरेज है, ये ध्यान रखना। तो ये हो गया समरसेट के प्लेयर का head to head and venue record. थोड़ा सा प्लेयर बैटल हम देखेंगे। देखो इसकी नाजी को ग्रेगोरी ने दस गेंदों एक बार, आरवी मरवे ने सत्रह गेंदों में एक बार, सत्रह गेंदों में एक बार, मेडिथ ने दो गेंदों में एक बार। रियान हिगिंस को आरवी मरवे ने पैंतीस गेंदों में दो बार, प्लोय को जैक बॉल ने अठारह गेंदों में दो बार। तो ये कुछ प्लेयर्स के वीकनेस थे। यहाँ पर आओ, Will Smith को टॉम हेलम ने नौ गेंदों में दो बार, कैडमोर को टॉम हेलम ने सत्रह गेंदों में दो बार, ग्रेगोरी को टॉम हेलम ने सत्रह गेंदों में दो बार और टॉम एबल को भी एक बार आउट किया है, बेंटन को भी एक बार आउट किया। तो टॉम हेलम यहाँ पे आपको दिखेंगे कॉमन, इसलिए मैंने टॉम हेलम को मस्ट पिक बोला था। बाकी अब हम टीम प्रीव्यू की तरफ, टीम सिलेक्शन की तरफ चलते हैं। कीपिंग से टॉम बेंटन को लेना है, थोड़ा फॉर्म गड़बड़ है लेकिन फिर भी ये अच्छे पिक रहेंगे। डेविस काफ़ी नीचे आते हैं, उतने अच्छे ऑप्शन नहीं। Tom Abell must pick form में भी है, इस टीम के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड अच्छा है, इस ग्राउंड पे भी अच्छा रिकॉर्ड है, मोस्ट ऑफ द केस में अच्छा परफॉर्मेंस करके देंगे। मैक्स होल्डन थोड़े हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर भी डिमोट हो जाता है, हालांकि वन डाउन खेलते हैं लेकिन कभी भी अगर जैसे रियान हिगिंस को प्रमोशन मिल जाता है तो इनको डिमोशन हो जाता है, तो थोड़े से रिस्की पिक, हालांकि ये बैटिंग के लिए ठीक ठाक विकेट है तो ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो। कैडमोर का फॉर्म अच्छा नहीं है, थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट फॉर्म दिखा है पिछले कुछ महीनों में, इसलिए मैंने छोड़ दिया। हालांकि टेक्निकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है, एबिलिटी है, बड़ा स्कोर कर जाए। लास्ट मैच जब ये खेले थे ओपोनेंट के अगेंस्ट तो इन्होंने पैंसठ रन किया था, बट अभी के लिए फॉर्म अच्छा ना होने के कारण मैंने छोड़ दिया। अभी भी लास्ट चार मैच में से एक मैच में फोर्टी प्लस का स्कोर आया। प्लोय काफ़ी नीचे आएंगे। इसकी नाजी हालांकि ये डिसेंट पिक रहेंगे, मैंने मस्टा पिक बोला था इनको, मैंने इसलिए बोला था क्योंकि और टॉप ऑर्डर में ये एक सबसे एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं और मोस्ट ऑफ the case में रन्स बना के जाएंगे इसलिए। बट आप चाहो तो छोड़ने का रिस्क भी ले सकते हो, लेकिन ये विकेट बैटिंग के लिए अच्छा है तो मैंने ले लिया है। इस टीम के अगेंस्ट ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, ये एक रीज़न है कि आप छोड़ सकते हो, लेकिन लेके जा सकते हो। बाकी डिक्सन को ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, क्योंकि अड़तीस का एवरेज है इस टीम के अगेंस्ट और लास्ट मैच में भी सिक्सटी का स्कोर किया, लेकिन हर बार वो मौका मिलेगा कि नहीं कहना मुश्किल है। Will Smith decent option रह सकते हैं, थोड़ा सा head to head venue record ख़राब है, लेकिन थोड़े इनकंसिस्टेंट भी है, ये चीज़ को देखते हुए मैंने छोड़ दिया, लेकिन टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज है और बैटिंग विकेट पे अच्छा करते हैं, तो रिस्क लेने के लिए ना देखो आप लोग एस्किनाजी को छोड़ के यहाँ पर इनको ले सकते हो will Smith को, ठीक है। टॉम एबेल तो है ही है, तो ये ध्यान रखना। इसके अलावा यहाँ पर ग्रेगोरी मस्ट पिक, भले लास्ट दो मैचेस से कुछ खास नहीं किया, but dual role, dual role रहेगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। फर्स्ट मैच में विकेट्स भी निकाले थे। Ryan Higgins must pick, last match में प्रमोशन भी हुआ, अदरवाइज थ्री डाउन तक बल्लेबाजी करते हुए दिखते हैं। तीन तीन ओवर गेंदबाजी की है, विकेट भी निकाला एक एक, और कभी कभी तो डेथ में भी आते हैं, but lots of death bowlers इनके पास ऑलरेडी है, तो ये अब डेथ में नहीं आते हैं, तो इंपॉर्टेंट तो रहेंगे। बेन ग्रीन भी इंपॉर्टेंट विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज, अभी तक देखो काफ़ी, एक बार एक मैच में पाँच, एक मैच में चार विकेट निकाला है और डेथ में आ रहे हैं लगातार, तो इंपॉर्टेंट पिक थोड़ा अच्छा खासा हिटिंग भी कर लेते हैं। लियो कॉलमैन एक डिसेंट ऑलराउंडर है, लेकिन रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेटर है, हर मैच में विकेट निकाला है, दो दो तीन तीन प्लस रन भी बनाए। और इनकी टीम, जैसे मैंने कहा कि समरसेट की टीम थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फेवर रखती है, तो हो सकता है इनकी बल्लेबाजी भी आ जाए, चाहे कोई भी नहीं हो, डेट्स मेरी टीम में है। आरवी मरे को ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, क्योंकि देखो इनका चार ओवर पूरा रहेगा और ये काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं। ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, स्पेशली इन सेकंड इनिंग में बॉलिंग आए तो। मैटी एंडरसन को लिया हुआ है, ये बॉलिंग नहीं डाल रहे हैं, लेकिन तीन मैच में से दो मैच में अच्छा किया, एक मैच में फोर्टी, एक मैच में फिफ्टी, तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। बॉलिंग नहीं डाल रहे हैं, लॉट्स ऑफ बॉलिंग ऑप्शन हैं, बट बॉलिंग डालते तो एक अच्छे ऑप्शन रहते हैं। फिलहाल के लिए मैं मस्टा पिक तो नहीं बोलूँगा, ना इनको ना एंडरसन को, और ना इनको और ना एस्किनाजी को, तो आप इन दोनों में से किसी एक को लेके जा सकते हो। अभी के लिए मैंने दोनों को लिया है। कैश को मैं बात करूँ तो ऑफ ब्रेक स्पिनर है, सामने उतने लेफ्ट हैंडर है नहीं, तो मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट इनसे कर नहीं रहा हूँ। नीचे और कोई प्लेयर्स खेल नहीं रहा। बॉलिंग से अगर हम बात करें तो ओवरटोन एक अच्छे पिक रहेंगे, specially in second inning, even तो फर्स्ट इनिंग में भी लेके जा सकते हो। स्विंगिंग कंडीशन के अच्छे खिलाड़ी हैं और उस अच्छे बॉलर हैं। राइले मेरेडिथ मेरे अकॉर्डिंग फर्स्ट इनिंग में भी सेकंड इनिंग में भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। फॉर्म अच्छा है, पेस है इनके पास। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, समरसेट की टीम अगर थोड़ा फेवर रखेगी तो इनको सेकंड इनिंग में भी विकेट मिलेगा। फर्स्ट इनिंग में तो लेके ही जाना है, डेथ में आते हैं। जेक बॉल खेल नहीं रहे, टॉम हेलम चाहे कोई भी इनिंग हो लेके जाओ, उनकी टीम के सबसे बेस्ट बॉलर है, एक्सपीरियंस बॉलर है। सामने वाले बल्लेबाजों को हर, हर एक बल्लेबाजों को एक एक बार आउट किया हुआ है। बेन क्यूलन अगर मिडल सेक्स की टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो ही मैं इनको लूंगा। अभी तक तीन मैच में पाँच विकेट निकाला है और अच्छे विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं। इनके जगह फिर मैं जॉश डेवी को या फिर जो है इनको लेके चले जाऊंगा। मोस्ट प्रोबेबली मैं जॉश डेवी को लेके जाऊंगा क्योंकि ये डेथ में आ रहे हैं, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, सिलेक्शन कम है, ठीक है। तो मैं क्यूलन की जगह जॉश डेवी को लेके जाऊंगा। अब देखो हेनरी ब्रुक्स अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी करे तो आप इनको भी लेके जा सकते हो। ये ऐसे बॉलर हैं जो निकालते हैं तो गुच्छे में विकेट निकालते हैं, अदरवाइज एक विकेट गुच्छे में यानी तीन चार विकेट, तो आप इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। मैंने अभी के लिए छोड़ा है समरसेट की टीम को, मैं ज़्यादा थोड़ा सा फेवर दे रहा हूँ तो मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इनको ज़्यादा विकेट ना मिले, बस ये वाला चीज़ है। जॉश डेवी आपके लिए ट्रम्प पिक रहेंगे, मैं फर्स्ट इनिंग में इनको लेके जा सकता हूँ फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग में। नीचे और कोई उतना अच्छा प्लेयर है नहीं। अब देखो जो मैंने आपको प्लेयर्स बताया ना, जैसे मान लो आपको जॉश डेवी भी लेना है और क्रेग ओवरटोन भी लेना है, तो आप कैसे ले सकते हो? ये कौन सेलेक्ट हो गया? हाँ, तो आप कैसे ले सकते हो? यहाँ पर एक तो बेन क्यूलन की जगह पे, प्लस यहाँ पर ना आप एंडरसन और स्किनाजी में से कोई एक को छोड़ के यहाँ पर ओवरटोन को भी लेके जा सकते हो। बाकी आगे मैं आपको बताता हूँ, टीम प्रीव्यू दिखाता हूँ। तो अभी के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से, जहाँ पे कप्तानी रियान हिगिंस, वाइस कप्तानी हॉलमैन को दिया। देखो दोनों से बैटिंग बॉलिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, इसलिए मैंने इनको लिया। अगर बेन ग्रीन की टीम पहले गेंदबाजी करे तो ये डेथ में आएंगे और फॉर्म में भी हैं, विकेट निकाल रहे हैं लगातार, तो इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। थोड़ा और अलग करना है तो ग्रेगोरी भी खराब ऑप्शन नहीं है, कभी-कभी ये भी डेथ में आ जाते हैं और गुच्छे में विकेट ले जाते हैं। तो ये चार आपके लिए best captain vice captain option है। ये कोई भी नहीं हो, मैं इनसे बैटिंग से भी उम्मीद कर रहा हूँ, क्योंकि इनकी टीम चाहे थोड़ा सा मैच विनर कम रखती है, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ बैटिंग से भी परफॉर्म करे और बॉलिंग से भी। That's why मेरी टीम में है ये कैप्टन वाइस कैप्टन। बाकी एंडरसन, बेन क्यूलन और स्किनाजी के जगह पे कब इनको हटा सकते हो और इनकी जगह किसको लेके जा सकते हो, सारी चीज़ें एक्सप्लेन करी है वीडियो में। एंड होप करता हूँ कि आप लोगों ने वीडियो ढंग से देखा होगा। और आफ्टर टॉस की अपडेट जो मैं टेलीग्राम पे देता हूँ, यानी इनका बैटिंग ऑर्डर में ही प्लेइंग इलेवन अनाउंस होता है, तो वो भी मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा। पिच कैसी दिख रही है वो भी टेलीग्राम पे दूंगा, क्योंकि बार बार वीडियो बना के डालना पॉसिबल नहीं है। तो आफ्टर टॉस के बाद ही ये आती है, तीस मिनट के अंदर सब अपडेट देना रहता है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाओ, फ्री है बिल्कुल, टेलीग्राम से जुड़ जाओ। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले ही लिंक से जुड़ना, सर्च करके मत जुड़ना। आपको क्या करना है, अगर कभी आपने मेरा चैनल लीव कर दिया दोबारा जुड़ना है तो आप एक ही तरीके से जुड़ सकते हो। आप हमारे यूट्यूब पर आओ, Fantasy Buzz सर्च करो, पाँच लाख प्लस सब्सक्राइबर्स वाला चैनल दिखेगा, उस पर कोई भी वीडियो ओपन कर लो, उसके डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे एनी टाइम आ सकते हैं, फ्री है बिल्कुल और लाइफ टाइम फ्री रहेगा। तो होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सिखाया। और ये जो टीम है ये एस एल अप टू पच्चीस मेंबर तक की टीम है, इसको ग्रैंड लीग में मत लगाना। ग्रैंड लीग के लिए ना Max Holden, Cadmore, Will Smith, RV Murray, Henry Brooks, Josh Davey, इन लोग को एज प्लेयर रोटेट करो जिस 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 प्लेयर के ऊपर मैंने बताया है। प्लस ये जो चार ऑप्शन हैं इनमें बेंटन, स्किनाजी और हेल्म को जोड़ के इनके ऊपर कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करो तो आपकी ग्रैंड लीग की टीम बन सकती है। बाकी ये स्मॉल लीग की टीम है, इसमें कुछ भी चेंज होगा टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे बिल्कुल फ्री में। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है इसलिए बोला जाता है। बाकी मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।